आइए सुने संगीता झा जी की कहानी गेस्ट इन होम। गेस्ट तो अब बोलना सीखा है, मुन्नी के लिए तो वो पहले मेहमान या अतिथि हुआ करते थे। ये उन दिनों की बात है जब अतिथि भगवान हुआ करते थे। लोग ऋण लेकर भी अतिथि सत्कार किया करते थे। घर कौन सा होम था, वो प्यारा सा घर था, जो ना मेरा था ना तेरा, वो हमारा था। अब डॉक्टर साहिबा का बड़ा सा घर, जहाँ सबके अलग अलग कमरे, फिर लिविंग रूम, फैमिली रूम और फिर गेस्ट रूम भी है। उन दिनों तो पुरुष मेहमान बैठक यानी ड्राइंग रूम और महिलाएँ अंदर सबके साथ ही एडजस्ट हो जाया करती थीं। मेहमान भी ज़्यादातर बुआ, चाचा, चाची, दादी या मामा हुआ करते थे। कुल मिलाकर परिवार से जुड़े लोग ही आते थे, जिनके आने से घर में रौनक आ जाती थी। कुछ खट्टी मीठी बातें, कुछ नोक-झोंक, पुरानी बातें तरोताज़ा हो जाती थीं। रिश्तों में गर्माहट आ जाती थी। आने वाले सभी मुन्नी को जी जान से चाहते और मुन्नी भी सबका दिल जीतने की पुरजोर कोशिश करती थी। ज़्यादातर ये गर्मी की छुट्टियों में आते थे, सो बच्चे देर रात मिलकर छुपा छुपाई, बिल्लिस, पिट्टुल और ना जाने क्या क्या खेलते थे। मस्ती भरी ज़िंदगी रहती थी, ना स्कूल जाने की फ़िक्र, ना होमवर्क का झंझट। सब मिलजुल कर काम करते थे। इससे अम्मा भी बच्चों के साथ खुश रहती थी। लेकिन मुन्नी के घर की इसके अलावा कुछ और भी बात थी, क्योंकि उसके बाबूजी अनोखे बाबूजी जो थे। बाबूजी तो आए दिन अपने रिश्ते के चाचा, नहीं तो कोई दूर की बहन, नहीं तो गांव के दोस्त को घर में बतौर मेहमान टिकाए रहते थे। अम्मा पर काम की मार, मुन्नी और भाइयों की पढ़ाई में व्यवधान, और तो और वो मेहमान तो खिसकने का नाम ही नहीं लेते थे। मुन्नी भाइयों के साथ उन्हें भगाने के लिए कई प्लान बनाती। कई बार तो पकड़े जाने पर बहुत मार कुटाई भी हुई। बाबूजी इन सभी रिश्तेदारों की आर्थिक मदद भी करते थे, जिससे घर की आर्थिक व्यवस्था भी चरमरा जाती थी और खामियाजा भी बेचारे बच्चों को ही उठाना पड़ता था। मुन्नी के घर में बिजली, पंखा और सेपरेट टॉयलेट और बाथरूम होने से गांव से आने वाले चाचा मामा तो जाने का नाम ही नहीं लेते थे। उन्हें भगाने के लिए कई तरकीबें निकाली जाती। घर में अंदर आने के कई दरवाजे थे। मेहमान सो कॉल ड्राइंग रूम यानी बैठक के दीवान पर सोते थे। देर रात मुन्नी और भाई दूसरे दरवाजे से बाहर निकल बैठक का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से खटखटाते, भूत भूत चिल्लाते और फिर जिस दरवाजे से बाहर आए थे उसी से भीतर आ धीरे से बंद कर चुपचाप अपने बिस्तर पर सो जाते। मेहमान दरवाज़ा खोलकर बाहर आते, किसी को ना पाकर राम राम कह दरवाज़ा बंद कर देते। यही प्रक्रिया बार बार दोहराई जाती। कुछ मेहमान इतने बेशरम थे कि सब कुछ समझ में आ जाने पर भी अनजान बने रहने की एक्टिंग करते। एक बार तो बाबूजी के एक रिश्ते के चाचा को खिड़की के बाहर छुपकर कभी बंदर तो कभी भालू की आवाज़ निकालकर डराया। कभी कभी जब मेहमान गहरी नींद सोए रहते तो उनकी ओढ़ी हुई चादर खींचकर तुरंत भाग जाते। इन सब तरकीबों के बाद भी न उन बेशर्म मेहमानों का आना बंद हुआ, ना ही बाबूजी बदले।
ये मुन्नी की एक तिमाही परीक्षा के पहले की बात है। मुन्नी छठवीं में थी। बच्चे और अम्मा एक साथ ग्यारह बजे स्कूल जाते और सीधे शाम को पाँच बजे ही वापस आते थे। ज़िंदगी किसी तरह गुजर रही थी। अम्मा सुबह से ही घर के कामों में लगी रहती थी। बाबूजी को अम्मा की परेशानी से कोई सरोकार नहीं था। मुन्नी को घर के कामों में अम्मा की थोड़ी मदद करनी पड़ती थी, जिससे पढ़ाई में थोड़ी तकलीफ़ तो होती थी, पर मुन्नी किसी तरह अपना अपराजित वाला स्टेटस नए हाई स्कूल में भी बनाए हुए थी। अम्मा अपने काम और स्कूल के साथ तीनों बच्चों की पढ़ाई में भी मदद करती थी। बाबूजी को उन्हीं दिनों एक शादी में शादी कराने आए पंडित जी ने मंत्रमुग्ध कर दिया। जिस तरह पंडित जी ज़ोर ज़ोर से स्पष्ट मंत्र पढ़ रहे थे कि बाबूजी ने आओ देखा ना ताओ, सीधे शादी से ही उन पंडित जी को उठाकर घर ले आए। अंधा क्या चाहे दो आँखें, बस पंडित जी तो बड़े खुश। पंडित जी जैसे मेहमान ने तो मुन्नी को सदमे में डाल दिया। पंडित जी का वज़न करीब 150 किलो रहा होगा। पंडित जी के ढेर सारे नखरे थे। आते ही सबसे पहले पूरी बैठक हथिया ली, जहाँ मुन्नी ने पढ़ने के लिए डेरा डाला था। घर में एक ही बाथरूम और एक ही शौचालय था, जहाँ सुबह सुबह ही पंडित जी डेरा डाल देते और घंटों घुसे रहते। उसके बाद बैठक में ज़ोर ज़ोर से पूजा का दौर शुरू हो जाता। उस पूजा में प्रसाद, फूल और चंदन की व्यवस्था करना मुन्नी की ज़िम्मेदारी थी। सोमवार को तो पंडित जी बेलपत्र और धूप की भी फरमाइश करते थे। बाबूजी के डर से सब चुप ही रहते। अम्मा का भी मानना था कि पंडित लोग आशीर्वाद से ज़्यादा श्राप देने में माहिर रहते हैं। अम्मा सहित तीनों बच्चे झुंझलाए रहते थे, पर मजबूर भी थे। आमतौर पर उन दिनों घर पर ब्रेकफास्ट या नाश्ता अलग से नहीं बनता था। हम सब या तो रात की बची रोटी दूध से या ब्रेड और बिस्कुट के साथ दूध पी लेते थे। लेकिन इन दोनों पंडित जी को दूध के साथ स्पेशल नाश्ता, जो गर्मा गर्म हो, उसकी ज़रूरत रहती थी। ऊपर से ये तो रहा कि नाश्ते में वैरायटी यानी विभिन्नता होनी चाहिए। उससे मुन्नी को सुबह से पढ़ाई छोड़कर अम्मा की मदद करनी पड़ती थी, जैसे पोहा धोना, आलू काटना, सूजी भूनना, आटा सानना आदि। ये काम इस बात पर निर्भर था कि नाश्ता क्या बन रहा है। इतना सब करने के बाद भी ज़्यादातर मुन्नी के लिए नाश्ता बचता ही नहीं था। पंडित जी की खुराक भी इतनी ज़्यादा थी कि अकेले ही वो दस लोगों के बराबर खा लेते थे। खाते खाते ही पेट पर हाथ फेरते हुए ज़ोर ज़ोर से डकारें लेने लगते। घर घर नहीं, अजायब घर ज़्यादा बन गया था। पंडित जी गीले गीले पैरों से पूरे घर में चलकर फर्श गंदा कर देते। एक बार तो नौकरानी कमला फिसल कर गिर गई, फिर दो दिनों की छुट्टी। आम तौर पर अम्मा के आधे काम कमला ही निपटा देती थी। लेकिन ढोंगी पंडित जी, दूसरी जाति, वो भी जो ब्राह्मण नहीं है, के हाथ का छुआ हुआ नहीं खाते थे। वैसे तो बाबूजी कमला को नौकर नहीं, घर का सदस्य ही मानते थे, लेकिन पंडित देवता ने उनकी समझ पर भी पाला मार दिया था। परिमाण स्वरूप उधर पंडित जी की घर में एंट्री, उधर कमला की रसोई घर में नो एंट्री। बाबूजी को छोड़कर घर का हर सदस्य हैरान परेशान था।
मुन्नी अपनी तरफ से उन पंडित जी से छुटकारा पाने के लिए कई तरकीबें निकालती, जैसे एक रसोई से पंडित जी की थाली लाते हुए सब्जी में पानी डाल दिया। पंडित जी थे घाघ, उन्होंने जोर से अम्मा को आवाज़ लगाकर उस सब्जी को फिर से गर्म कर पानी कम करने को कहा। अम्मा को भी उस सब्जी की हालत देखकर मुन्नी की शैतानी का अंदाज़ा हो गया। अम्मा का काम बढ़ा सो अलग और श्राप का डर दूसरी तरफ। अम्मा और बाबूजी की सोच में बड़ा अंतर था। जहां बाबूजी की सोच बच्चों के लिए एक सी थी, चाहे वो पुरस्कार हो या दंड, वहीं अम्मा के लिए मुन्नी पराया धन थी। ऐसी हरकतों से शादी होना मुश्किल हो जाएगा, ऐसा अम्मा सोचती थी। पंगा और वो भी कि शादी कराने वाले स्वजातीय पंडित, पूरी बिरादरी में बदनामी हो जाएगी। अम्मा ने मुन्नी को अलग से समझाया और बदनामी की दुहाई भी दी। मुन्नी तो लेकिन अपनी तरह की एक अनोखी ही थी, वो कहाँ हार मानती। एक दिन सब्जी में अलग से नमक डाल दिया तो पंडित जी ने बहू नींबू देना जोर की आवाज़ लगाई और सब्जी का नमक कम कर दिया। अगली बार दाल में मिर्चा डाल दिया तो पंडित जी ने दही मंगाकर मिर्ची से लोहा लिया। कई बार मिर्ची ज़्यादा होने पर मिठाई की फरमाइश की। एक बार घर में मिठाई न होने से पंडित जी ने अम्मा से सूजी का हलवा बनवाया। सो मुन्नी द्वारा बार बार अपनाई गई सभी तरकीबें पंडित जी को तो नहीं भगा पाई, पर उसकी अपनी अम्मा के लिए परेशानी का सबब ज़रूर बनी। पंडित जी नेवरा गांव से थे, इसीलिए उनका ठाट बाट देखकर हम बच्चों ने उनका नाम ही नेवरा नरेश रख दिया था और हमारे शॉर्ट फॉर्म में वो एन स्क्वायर थे। ये सिलसिला कई दिनों तक चलता रहा। पंडित जी का काम खाना, पूजा करना और धार्मिक कहानियाँ सुनाना था। बाबूजी के घर में घुसते ही पंडित जी का अंदाजे बयां ही बदल जाता था। बाबूजी को बार बार सलाह देते कि बेटी को सलीका सिखाइए और लड़की के लिए पढ़ाई से ज़्यादा ज़रूरी है कि उसे रामायण की चौपाइयाँ और गीता के श्लोक कंठस्थ हों। गनीमत उनकी इन बातों से बाबूजी के कानों पर जूं भी नहीं रेंगती थी, अन्यथा मुन्नी की तो खैर नहीं थी। रोज़ रात पंडित जी रामायण, महाभारत या गीता का एक प्रसंग बड़े रोचक तरीके से सुनाते थे। बाबूजी तो मंत्रमुग्ध हो जाते और महसूस करते मानो एक ज्ञानी पुरुष ने उनके घर को पवित्र कर दिया हो। एक बार तो हद ही हो गई जब पंडित जी ने बाबूजी के सामने बच्चों से अपने पैर दबाने को कहा। मुन्नी तो किसी तरह वहां से खिसक ली, लेकिन भाई फंस गए। पैर दबाते दबाते भाइयों का खून खौल रहा था और वहीं बाबूजी बड़े खुश हो रहे थे कि बेटे पंडित जी की सेवा कर पुण्य कमा रहे हैं। सारी चालें फेल होती देख मुन्नी ने छोटे भाई के साथ पंडित जी को भगाने की एक आखिरी योजना बनाई। छोटे भाई की हिंदी पुस्तक में एक पाठ था, रामू और मिर्चें। उस कहानी में भी ठीक उनके घर की ही तरह रामू के घर पे भी एक पंडित जी धूमी जमा कर बैठ जाते हैं। उस कहानी में भी रामू की सीधी सादी माँ दिन भर पंडित जी की सेवा में जुटी रहती थी और रामू भी इन बच्चों की तरह परेशान था। माँ की तकलीफें देखकर रामू पंडित जी के खाने में ढेर सारी मिर्च डाल देता है। पंडित जी खाना खाते ही हू हू करने लगते हैं और उनका घर छोड़कर चले जाते हैं, फिर पलट कर कभी नहीं आते।
योजना के अनुसार मुन्नी पहले पंडित जी की हिंदी और संस्कृत पर पकड़ की तारीफ़ करती है। पंडित जी भी अपनी तारीफ़ सुन बड़े खुश हो जाते हैं। उसके बाद मुन्नी पंडित जी से आग्रह करती है कि वो उसके अनुज को हिंदी पढ़ाए। पंडित जी सहर्ष ये आग्रह स्वीकार कर लेते हैं। भाई पुस्तक का वही पाठ खोलता है, रामू और मिर्चें। पंडित जी पूरा पाठ पढ़ते हैं और तुरंत समझ जाते हैं कि इन बच्चों के दिमाग में क्या चल रहा है। वो दोनों बच्चों को डांटते हुए कहते हैं कि अगर तुम शेर हो तो मैं सवा शेर हूँ, मैंने घाट घाट का पानी पिया है। तुम्हारी इन चालों से मैं हार मानने वाला नहीं हूँ। मैंने तुम्हारे घर में मिर्चें भी खाई हैं, आगे भी खा लूँगा। सीसी भी करूँगा, लेकिन तुम्हारे घर से अपनी मर्ज़ी से ही जाऊँगा। मुन्नी तो बहुत डर गई। उसने पंडित जी से माफ़ी मांगी और इस बात को बाबूजी को ना बताने की प्रार्थना की। इसके कुछ दिन बाद ही पंडित जी के घर से चिट्ठी आई और उन्हें मुन्नी को घर छोड़कर जाना पड़ा। पंडित जी उसके बाद कभी उनके घर नहीं आए। उन्हें शायद रामू और मिर्ची कहानी न केवल याद थी, बल्कि उसके पीछे के मकसद को भी वो भूले नहीं थे। तो ये थी संगीता जी की कहानी गेस्ट इन होम। सुनने के लिए धन्यवाद।